नमस्कार दोस्तों, स्वागत है हमारे Rashifal Dham यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कुंभ राशि फल के बारे में कि यह दिन कुंभ राशि वालों के लिए कैसा रहेगा, किन किन चीज़ों से इनको फ़ायदा होगा और किन चीज़ों से इनको सावधान रहना होगा, इनकी लव लाइफ कैसी रहेगी, करियर कैसा रहेगा, बिजनेस और व्यापार कैसा रहेगा और स्वास्थ्य की महत्वपूर्ण जानकारी हम आपको इस वीडियो में देंगे और साथ में बताएंगे कि आपका शुभ रंग और शुभ अंक क्या है। दोस्तों, वीडियो के अंत में हम आपको एक उपाय भी बताएंगे जिससे आप अपने दिन को अच्छा और बेहतर बना सके। तो दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है, अगर आप हमारे इस चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ में नोटिफिकेशन बेल को दबा दें जिससे समय समय पर हमारी नई वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंच सके। दोस्तों, वीडियो को शुरू से अंत तक जरूर देखें क्योंकि वीडियो के अंत में ऐसी बहुत ही महत्वपूर्ण उपाय है जो आपके जीवन को और भी महत्वपूर्ण बना सके। तो चलिए दोस्तों, बात करते हैं कैसा रहेगा कुंभ राशि वालों के लिए आज का दिन। सबसे पहले बात करते हैं क्या आज आपके लिए पॉजिटिव रहने वाला है। दोस्तों, आज कोई खास उपलब्धि मिल सकती है, साथ ही आपको अपनी काबिलियत पारदर्शित करने के लिए मौके मिलेंगे। घर के रखरखाव में सुधार लाने संबंधी कार्य भी होंगे। किसी भी कार्य को आप योजनाबद्ध तरीके से क्रियान्वित करने में समक्ष भी रहेंगे। आज आपके गृह गोचर अनुकूल बना हुआ है। लंबे समय से चली आ रही किसी चिंता व तनाव से राहत मिलेगी। भाइयों के साथ भी संबंध मधुर बनने से पारिवारिक वातावरण में सुखद बदलाव आएगा। दोस्तों, समय अनुकूल है। अपने किसी खास प्रोजेक्ट में सफलता मिलने की पूरी संभावना है। आपकी वाटकुपता तथा कार्य करने की शैली से लोग प्रभावित होंगे। दौड़ धूप की अधिकता भी आपके ऊपर हावी नहीं होगी। समय आर्थिक स्थितियों को और अधिक मजबूत करने के लिए अति उत्तम है। आप कोई भी काम करेंगे सफलतापूर्वक हो जाएंगे क्योंकि भगवान आपके नसीब में बैठे हैं। आपके हाथ में कोई भी ऐसी महत्वपूर्ण चीज़ें आएंगे जो आप सभी चीज़ों को करने में समक्ष भी रहेंगे। दोस्तों, आज लोगों के साथ मुलाकात होगी, किसी समारोह में जाने का भी मौका मिलेगा। आपके मन में जो भी सपने या संकल्प आए हैं उन्हें साकार करने के लिए उपयुक्त समय है। आपकी मेहनत के अनुरूप अनुकूल परिणाम भी मिलेंगे। आज आपका खुशी भरा दिन रहेगा। इस समय सोच समझ कर लिया गया फैसला भविष्य में लाभदायक रहेगा। आपकी योग्यता और उचित कार्य प्रणाली आपके कार्य में और अधिक गति देगी। घर में मांगलिक कार्यों के लिए रूपरेखा बनेगी। समय अनुकूल है, सिर्फ आशावादी होकर अवसर का लाभ उठाने की जरूरत है। हालांकि आपको अपनी योग्यता के अनुरूप उचित परिणाम भी हासिल होगी। किसी संत या अपने गुरु के सानिध्य में रहना आपको मानसिक शांति देगा। दोस्तों, नेगेटिव की बात करें तो कुछ समय आत्ममनन और अपने व्यक्तित्व में निखार लाने के लिए भी जरूर दें। गुस्से की वजह से स्थिति बिगड़ सकती है। संतान की किसी नकारात्मक गतिविधि का पता चलने से मन में चिंतित रहेगा। हालांकि समय रहते आप समाधान भी निकाल लेंगे। दोस्तों, पारिवारिक सदस्यों के बीच कुछ मनमुटाव जैसी स्थिति बन सकती है। बेहतर होगा कि दूसरे के विचारों को समझें तथा सम्मान करें। किसी धार्मिक अथवा आध्यात्मिक स्थल पर जाने से सुकून व शांति मिलेगी। दोस्तों, समय की कीमत को अवश्य पहचानें। उचित समय पर उचित काम न करने से आपको ही नुकसान होगा।
दोस्तों, पुरानी जायदाद संबंधी समस्या का अभी समाधान मिलना मुश्किल है। अचानक ही घर में अनचाहे मेहमानों की आने से चिंता रहेगी तथा नकारात्मक हावी रहेगी। अभी किसी भी प्रकार की यात्रा करना नुकसानदायक रह सकता है। पड़ोसियों के साथ संबंध मधुर बनाकर रखें। दोस्तों, युवा वर्ग अपनी लापरवाही अथवा व्यवहार कुशलता की कमी के कारण व्यावसायिक मामलों में धोखा खा सकते हैं। कई बार बहुत अधिक सोच विचार करने से महत्वपूर्ण उपलब्धि हाथ से निकल भी जाती है। वाहन सावधानी पूर्वक चलाएं। दोस्तों, कोई अनचाहे खर्चे सामने आ सकते हैं। इस समय बजट बनाकर चलना जरूरी है। आपके ऊपर जिम्मेदारियां का बोझ रहेगा। ठीक से निभाना पाने की वजह से चिड़चिड़ापन की हावी रह सकती है। चलिए दोस्तों, अब बात करते हैं व्यवसाय की। टेक्निकल क्षेत्र में जुड़े कामों में अचानक सफलता मिलेगी। सहयोगियों की मदद से आप कोई मिलने लेने में भी समक्ष रहेंगे, परंतु आर्थिक मामलों में काफ़ी सोच समझकर निर्णय लें। किसी को भी पैसा या माल उधार न दें। दोस्तों, बिजनेस संबंधी छोटी मोटी बातों पर ध्यान देना जरूरी है। इस समय परिस्थितियां कुछ विपरीत बने हुए हैं। धैर्य रखें, जल्दी आपको नई व्यवसायिक अनुबंध मिलने वाले हैं। बिजनेस संबंधी मामले निपटाने के लिए समय अनुकूल है। पार्टनरशिप संबंधी व्यवसाय में पुराने मतभेद समाप्त होंगे। किसी भी तरह की साझेदारी करने के लिए समय अनुकूल है। कलात्मक तथा ग्लैमर से जुड़े बिजनेस में खास सफलता मिलेगी। दोस्तों, अपने व्यवसायिक गतिविधियों में बाहरी लोगों के दखल से परहेज करें। इस वक्त महिला वर्ग अपने व्यवसाय के प्रति विशेष रूप से जागरूक रहेंगे। उचित परिणाम भी हासिल होंगे। पब्लिक रिलेशन तथा मीडिया संबंधी कार्य में अधिक ध्यान दें। व्यवसायिक मामले में आपकी सूझबूझ और योग्यता से कोई उपलब्धि हासिल हो सकती है। मुश्किल समस्या का हल पाने में समक्ष रहेंगे। निवेश संबंधी गतिविधियों में भी व्यस्तता बनी रहेगी। अधीनस्थ कर्मचारियों के साथ संबंध बेहतर बनाकर रखें। वहीं बात करते हैं लव लाइफ की। पारिवारिक माहौल सुकून भरा रहेगा। युवा वर्ग प्रेम संबंध में समर्थ करने की बजाय अपने परिवार तथा करियर पर ध्यान दें। दोस्तों, घर में शांति और सुखनामा माहौल रहेगा। विपरीत लिंगी लोगों से दूरी बनाकर रखें। आपकी व्यस्तम दिनचर्या की वजह से परिवारजनों का पूर्ण सहयोग मिलेगा। आपको भी सबकी सुख सुविधाओं को ध्यान रखना जरूरी है। पारिवारिक सदस्यों के बीच सुखद और उचित सामंजस्य रहेगा। इसकी वजह से मन में सुकून और चैन रहेगा। व्यवहार संबंधों से दूरी बनाकर ही उचित रखें। दोस्तों, दाम्पत्य जीवन में कुछ मनमुटाव जैसी स्थिति बनेगी। बेहतर होगा कि आपसी सामंजस्य द्वारा सुलझाने का प्रयास करें। दाम्पत्य जीवन में आपसी तालमेल बनाकर रखने में कुछ दिक्कतें आएंगे। बेहतर होगा कि एक दूसरे की भावना को सम्मान रखें। प्रेम प्रसंगों में सफलता मिलेगी। चलिए दोस्तों, आप बात कर लेते हैं स्वास्थ्य की। अपने दिनचर्या और खान पान व्यवस्थित रखने से स्वयं को स्वस्थ और ऊर्जावान महसूस करेंगे। स्वास्थ्य कुछ नरम रहेगा। स्वभाव में चिड़चिड़ापन रहेगा। मेडिटेशन के लिए समय अवश्य निकालें। तो आपकी स्वास्थ्य की दृष्टि से समय अनुकूल नहीं है। अपनी नियमित जांच करवाएं तथा उचित इलाज लें। स्वास्थ्य कुछ नरम रहेगा, परंतु दवाइयों की बजाय योगा, व्यायाम और जीवन शैली में बदलाव करके अपने स्वास्थ्य को ठीक रखें। जोड़ों व घुटनों का दर्द बढ़ सकता है। गारिश तथा वादी वाली चीज़ों का सेवन से परहेज करें। दोस्तों, आप बात करते हैं आपके उपाय के बारे में। दोस्तों, गणेश भगवान को हल्दी अर्पण करें, अत्यंत शुभ माना जाता है।
गणेश जी को हल्दी अर्पण करने से जीवन के सभी परेशानी का निवारण हो जाता है। वैसे हल्दी से गणेश जी का तिलक करें, शुभ कृपा मिलने लगती है, साथ ही हर काम में सफलता मिलेगी। यह उपाय जरूर करें दोस्तों, अवश्य आपको सफलता मिलेंगे। दोस्तों अब बात करते हैं आपका भाग्यशाली रंग और भाग्यशाली अंक क्या है। दोस्तों आपका भाग्यशाली रंग जामुनी है और भाग्यशाली अंक एक है। दोस्तों अगर हमारा वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें और दोस्तों को भी शेयर करें और कमेंट बॉक्स में सच्चे मन से, श्रद्धा मन से ओम गणेशाय जरूर लिखें। धन्यवाद।